हेलो फ्रेंड, नमस्कार। Apna_pharma चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे luliperl cream के बारे में। यह एंटी फंगल क्रीम होता है जो कि फंगल इन्फेक्शन के लिए इस्तेमाल की जाती है। पुराने से पुराने दाद हो, खाज हो, खुजली हो, उसमें यूज़ कर सकते हैं। और हम बात करेंगे किस किस प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, क्या इसकी क्या प्राइस है, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और इसे कैसे यूज़ करते हैं, इन सभी के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। ये है luliperl cream जो कि एल्केम कंपनी की है और अगर प्राइस की बात करें तो यह वन एट्टी रुपीज़ की आती है जो कि टेन एम जी की ट्यूब में आती है। अगर इसकी कॉम्पोजिशन की बात करें तो luliconazole, benzyl alcohol and methyl paraben, ये सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें होते हैं। दोस्तों luliperl cream बहुत ही बढ़िया क्रीम है जो कि स्किन इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म कर देता है। यह थोड़ा सा महंगा क्रीम ज़रूर है लेकिन इसका रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं किस किस प्रॉब्लम में इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला है स्किन एलर्जी में। दोस्तों खुजली की बीमारी बहुत ही बेकार बीमारी होती है जो कि हमारे बॉडी में हो जाती है तो हमें कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो खुजली में आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं और कुछ ही दिनों में खुजली की प्रॉब्लम से। नंबर टू, दाद में। दाद में भी यह क्रीम काफ़ी अच्छा असरदार साबित होती है। नंबर थ्री, अगर आपको वेजाइना में फंगल इन्फेक्शन के कारण बहुत ज़्यादा खुजली होती है तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे कि कभी-कभी महिलाओं में वाइट डिस्चार्ज के कारण खुजली होती है तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस क्रीम के इस्तेमाल से वेजाइना में की जो खुजली होती है वो ख़त्म हो जाती है। नंबर फोर, स्किन एलर्जी जैसे शरीर में छोटे-छोटे दाने निकलते हैं उसमें भी यह क्रीम काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। और बात करें यह क्रीम को कैसे यूज़ करते हैं तो इस क्रीम को आप दिन में दो से तीन बार स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। अब बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो अगर यह क्रीम किसी को सूट नहीं करती है तो जलन होती है या रैशेस निकलने लगते हैं तो दोस्तों घबराना नहीं है, इस क्रीम को यूज़ करना बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you.